गांधी जी इसी सभा स्थल के ऊपर पिछली दफे जब अशोक गहलोत जी मुख्यमंत्री थे, अपनी सरकार थी उस वक्त, उसका उद्घाटन करने के लिए यहीं आए थे। सोनिया मंच द्वारा वो भेंट हम लोगों को दी। इंदिरा गांधी नहर के बाद में सबसे बड़ी परियोजना राजस्थान की रिफाइनरी 2013 के अंदर वो फैसला हुआ। वो अलग कहानी है कि कितनी मेहनत से किस परिस्थितियों के अंदर वो फैसला हुआ। जैसे ही सरकार बदली, पांच साल तक राजस्थान को पीछे धकेल दिया गया। वो दंड आज राजस्थान की जनता को भुगतना पड़ रहा है। हजारों करोड़ रुपए, एक तो समय, रोजगार और एक हजारों करोड़ रुपए हम लोगों के, राजस्थान के हजारों करोड़ रुपए भारतीय जनता पार्टी के उसके गलत कृत्य के कारण हम लोगों को भुगतना पड़ रहा है। बढ़ता हुआ राजस्थान, बढ़ते हुए बाड़मेर के अंदर मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं अशोक गहलोत जी को कि आज भी बाड़मेर जिले के अंदर हजारों ऐसे परिवार हैं जिनके घर के अंदर बिजली नहीं है। केंद्र सरकार विफल रही, जो जिम्मेवारी केंद्र सरकार की थी वो विफल रही, पर राजस्थान सरकार ने उन लोगों का हाथ नहीं छोड़ा और तमाम वंचित बिजली के कनेक्शन के लोगों के राजस्थान सरकार ने घोषणा करी और उसका जमीनी स्तर के ऊपर आने वाले समय में क्रियान्वयन होगा, उसका सबसे बड़ा फायदा होगा तो बाड़मेर जिले का है। पीने के पानी के संदर्भ के अंदर पांच प्रतिशत पैसा हम लोगों को देना पड़ता था और सबसे ज्यादा हिंदुस्तान में पैसा देना पड़ता था वो हम ढाणियों में रहने वालों को। केंद्र सरकार ने वो दंड हम लोगों पर लगाया और राजस्थान की सरकार ने वो पांच प्रतिशत पैसा परियोजना का जो हम लोगों को देना था वो भार भी राजस्थान सरकार ने उठाया। उसके लिए मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहता हूं। बाड़मेर के अंदर जो सड़कों का काम आज तक नहीं हुआ, उतनी सड़कों की स्वीकृति हुई। मेरे तो आप लोगों से यही निवेदन है कि इसके आप तुलना करो, क्या वो नरेंद्र मोदी जी का ग्यारह सौ रुपए का सिलेंडर देना सही है या पांच सौ रुपए का अशोक गहलोत जी और कांग्रेस सरकार का सिलेंडर देना क्या सही? ये फैसला आप लोग करो। बिजली के अंदर सौ यूनिट फ्री बिजली देना सही फैसला या नहीं है? पेंशन एक हजार रुपए, पच्चीस लाख तक का इलाज, दस लाख तक का बीमा, जय गौ माता और गाय के नाम पर राजनीति भारतीय जनता पार्टी ने बहुत करी, पर हम तमाम लोगों के परिवार को जो चालीस हजार रुपए का जो कामधेनु योजना के मार्फत से हम लोगों को बीमा मिल रहा है।